नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल टेक्निकल arun में। दोस्तों, आज की वीडियो हमारी CRT TV पे होने वाली है और ये टीवी Onida कंपनी की है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, Onida कंपनी की ये टीवी है। तो इस पे हमारी वीडियो होने वाली है। उससे पहले हम आपके लिए एक खुशखबरी लेके आए हैं। हमने एक वेबसाइट लॉन्च करी है T A shop dot in, जिससे आप जाके वेबसाइट पर विजिट करके इलेक्ट्रॉनिक्स जो पार्ट्स होते हैं उन्हें आप अच्छे रेट में ऑनलाइन हमसे ख़रीद सकते हैं। उसका लिंक यहाँ डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अगर आप कोई स्पेयर पार्ट्स एलईडी टीवी से संबंधित आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप वहाँ जाके हमसे परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये टीवी है Onida की और इसमें प्रॉब्लम क्या है आइए मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, यहाँ पे ABL की प्रॉब्लम है। जब सेट हम इसको ऑन करते हैं तो इसमें पिक्चर जो है बहुत ही हल्की दिखाई देती है। जैसा कि यहाँ आप देख पा रहे हैं, बहुत ही हल्की पिक्चर है और इस तरीके की फॉल्ट है। अगर आती है आपके सामने तो इसे रिपेयर कैसे करना है इसके बारे में पूरी तरीके से आज हम लोग यहाँ पे जानेंगे।
तो दोस्तों, आपसे गुजारिश करूँगा, आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे द्वारा बनाई जाने वाली नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो इस तरीके की फॉल्ट अगर आती है तो उसमें हमें क्या चेक करना है और क्या सही करना है, इसके बारे में आइए हम जान लेते हैं।
दोस्तों, एक जानकारी मैं आपको और देना चाहूँगा। अगर आपको वेबसाइट में परचेसिंग करने से संबंधित कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमारा ऐप डाउनलोड करके आप हमसे सामान परचेज़ कर सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर पे आप जाके टेक्निकल arun अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ऐप मिल जाएगी। दोस्तों, आप ऐप डाउनलोड करके हमसे आप सामान आसानी से ख़रीद सकते हैं। आपको आपके घर तक कोरियर के द्वारा आपका सामान पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, आप चाहे ऐप या वेबसाइट से दोनों से परचेसिंग कर सकते हैं। ऐप वैसे मैंने ट्रायल बेस पे बनाया हुआ है, कुछ दिन बाद ऐप हमारा चेंज हो जाएगा। तो आप अभी फ़िलहाल ऐप से भी ख़रीद सकते हैं और वेबसाइट से दोनों से ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों, आइए मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम्स क्या है। दोस्तों, सबसे पहले ये किट जो है इसकी टूटी हुई थी और ये जोड़ा गया है, इसके पहले भी रिपेयर हो चुकी है ये। फ़िलहाल सारी प्रिंटें यहाँ ओके हैं।
तो दोस्तों, आइए हम देख लेते हैं कि वोल्टेज कितनी होनी चाहिए, कहाँ पे होनी चाहिए। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको ई एस टी में आप देखेंगे ABL लिखा होता है, जहाँ से ये ABL की सप्लाई हमें आईसी पे आती है। तो इस पे कितना वोल्टेज होना चाहिए इसको हम जान लेते हैं। दोस्तों, ये आईसी है हमारी सिस्टम आईसी, और इस सिस्टम आईसी पे ई एस टी से पल्स आती है जो सीधे सिस्टम आईसी को आती है।
तो इस पल्स को हमें ट्रेस करना है कि यहाँ पे पल्स पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है और कितनी वोल्टेज कहाँ पे होनी चाहिए, आईसी पे कितनी वोल्टेज होनी चाहिए एचडी की पिन पे। तो मल्टीमीटर को हम अपने माइनस वाला ब्राफ हमने ग्राउंड कर दिया है, अर्थ कर दिया है। अब इसके बाद हम लोग टेस्टिंग करेंगे, वोल्टेज मेजर करेंगे कि कहाँ पे कितनी वोल्ट है और कहाँ पे वोल्टेज मिसिंग हो रही है या कहाँ पे वोल्टेज हाई है और लो है, इसके बारे में अच्छी तरीके से ये समझ लेते हैं। तो पूरी वीडियो आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों आइए मैं मल्टीमीटर को डीसी रेंज पे लगा लिया हूँ और आपको सबसे पहले मैं आपको एसटी की जो पिन होती है जहाँ पे एबीएल लिखा होता है, आइए आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे 42 वोल्ट दिखा रहा है माइनस में, माइनस फोर्टी टू वोल्ट दिखा रहा है। यहाँ पे minus forty two volt current नहीं होनी चाहिए, यहाँ पे दो से और पाँच वोल्ट के आसपास के करंट लगभग होना चाहिए। तो ये वोल्टेज हाई क्यों है, ये देखिए आपको ये वोल्टेज घटता बढ़ता भी मिलेगा। अब इस समय इस समय दोस्तों इक्यावन वोल्टेज के आसपास है, फिफ्टी वन वोल्टेज के आसपास है। तो इस सप्लाई को हम लोग ट्रेस करते हुए और आगे बढ़ेंगे कि ये सप्लाई कहाँ से हाई हो रही है और इतनी वोल्टेज क्यों आ रही है। तो दोस्तों आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक रजिस्टर लगी हुई है, रजिस्टर के दोनों साइड हम ट्रेस करते हैं तो वोल्टेज हमें उतनी मिल रही है। और आगे बढ़ते हुए हम ये प्रिंट से देखते हुए आगे आते हैं। यहाँ से ये सप्लाई आई हुई है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब ये सप्लाई यहाँ पे दोस्तों आई हुई है, देख लीजिए आप नीचे। यहाँ पे भी हम अगर वोल्टेज टेस्ट करते हैं तो तब भी हमें वोल्टेज उतना ही मिल रहा है, यानी कि वोल्टेज हमें हाई मिल रहा है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जूम करके दिखा दे रहा हूँ, क्योंकि एसएमडी कंपोनेंट्स लगे हैं, छोटे-छोटे आइटम्स लगे हैं, तो इसलिए यहाँ पे हमें अच्छी तरीके से दिखाई नहीं दे रहा है। ये रजिस्टर दोस्तों यहाँ पे लगा हुआ है और मैं आपको यहाँ पर वोल्टेज मेजर करके दिखा दे रहा हूँ। 47 वोल्ट के आसपास यहाँ पे सप्लाई इस रजिस्टर पे आ रही है। अब दोस्तों मैं आपको जूम करके फिर से दिखा दे रहा हूँ। रजिस्टर के हम आसपास ये जो दो रजिस्टर और लगे हैं, यहाँ पे एक रजिस्टर से हमें आठ वोल्ट की सप्लाई आनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे आगे चेक करता हूँ कि ये सप्लाई हमारी पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको ये बता दूँ, आठ वोल्ट की सप्लाई अगर ये रजिस्टर से एबीएल के लिए जाती है, अगर ये सप्लाई नहीं जाएगी तो वोल्टेज हाई हो जाएंगे। तो ज़्यादातर ये कंडीशन होती है दोस्तों यहाँ की, हमारा रजिस्टर ओपन हो जाता है और ये वोल्टेज हाई हो जाता है, जिससे एबीएल हमें नहीं दिखाई देती है, पिक्चर ऑटोमेटिक ब्राइटनेस कंट्रोल नहीं होती है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ दोस्तों, ये 47 वोल्ट के आसपास सप्लाई है, ये सप्लाई ज़्यादा है और ये लगभग हमें दो वोल्ट के आसपास मिलनी चाहिए। दोस्तों यहाँ पे देखिए आठ वोल्ट की सप्लाई है रजिस्टर पे, और रजिस्टर के दूसरी साइड जब हम चेक करेंगे दोस्तों तो आइए मैं आपको दिखा देता हूँ चेक करके। ये दूसरी रजिस्टर है, ये रजिस्टर हमारी जो है आठ वोल्ट से सप्लाई यहाँ पे इस रजिस्टर से जाती है।
तो इसको हम चेक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप जूम करके देख लीजिए अच्छी तरीके से। एक साइड में आठ फोर्टी नाइन है और दूसरी साइड में आठ वोल्ट है। इसका मतलब दोस्तों ये रजिस्टर हमारी ओपन है, इसीलिए ये वोल्टेज यहाँ पे एक साइड में कम है, एक साइड में ज़्यादा है, क्योंकि वो उधर से आपको फोर्टी सेवन वोल्ट रिटर्निंग आ रहा है और ये आठ वोल्ट इस पे इन होता है जाके, तो जो ये रजिस्टर हमारी ओपन हो जाएगी तो हमें रिटर्निंग करंट ही बताएगा सिर्फ इधर। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है आठ वोल्ट और दूसरी साइड में फोर्टी नाइन के आसपास वोल्टेज यहाँ पे माइनस में दिखाई दे रहा है और दूसरी साइड में प्लस में वोल्टेज दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे माइनस प्लस हमारा जब रजिस्टर ओके रहेगा तो ये दोस्तों हमारा करंट वैल्यू चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ दोस्तों, एक रजिस्टर में इसको ओपन कर लिया हूँ और दूसरी रजिस्टर यहाँ पे हमने लगा दी है। अब आइए हम आपको वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं कितनी वोल्टेज यहाँ पे आएगी। तो एक साइड में दोस्तों यहाँ पे हमें लगभग 1.6 के आसपास वोल्टेज मिल गई है और ए बी एल पिन पे दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज कम हो गई है, बहुत कम हो गई है। तो तो यहाँ पे दोस्तों रजिस्टर की जो वैल्यू लिखी हुई थी वो क्लियर नहीं हो पा रही थी, तो रजिस्टर जली हुई थी। यहाँ पे मैंने दोस्तों पहले रजिस्टर हाई के की लगा के देखी थी, सत्ताईस के की, तब भी हमें वोल्टेज ज़्यादा ही थे लगभग। तो यहाँ पे मैंने ट्वेल्व के की रजिस्टर लगाई हुई है, तो वोल्टेज हमारे कम हो गए हैं। अगर आपके पास दूसरा कोई पीसीबी पड़ा हुआ है तो उसमें आप देख सकते हैं, या फिर इसका डायग्राम देखना पड़ेगा। लेकिन फ़िलहाल मैंने यहाँ पे रजिस्टर लगा दिया और सेट हमारा ओके हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने सोचा इस इस पर मैं आपके लिए एक वीडियो बना लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं रजिस्टर लगा के आपको दिखा दिया, ये रजिस्टर लगा हुआ है और यहाँ से ये रजिस्टर थी तो मैंने उसको तिरछा करके लगा दिया है। प्रिंट वो आगे सेम वही जाके मिल रही है, आ, क्योंकि वहाँ पे एस एम डी कंपोनेंट होता है, आपको पता ही, काफ़ी छोटी सी जगह में लगा होता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं वीडियो हमारी अच्छी आ रही है, ब्राइटनेस कंट्रास्ट सारे हमारे यहाँ पे ओके हैं। तो इस तरीके के फॉल्ट अगर आती है तो आप ई एस टी के पिन पे आप सबसे पहले वोल्टेज चेक करेंगे तो आपको फॉल्ट क्लियर हो जाएगी कि वहाँ पर कितनी वोल्टेज मिल रही है और वो आईसी तक जा रही है कि नहीं जा रही है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसको एक लाइक ज़रूर करें और हमारे ऐप पे जाके आप सामान अच्छे से खरीद सकते हैं।